असलों आलेकुम दोस्तों दिस इस शैक बादनी और वेलकम तो माई चैनल अगेन तोड़े आप ब्रोट वेरी इंपोर्टेंट लेसन आज का जो हमारा लेसन होगा वो काफी जरूर ही होगा एडवर्स के अवाले से क्यूंकि आपको पता है कि एडवर्स पार्टस ओफ स्पीच में आती है और चुके एडवर्स का काफी ज्यादा इस्तमाल होता है इंग्लिश में तो इसलिए हम उनका डिसकस करने जा रहे हैं लेकिन जैसे के एडवर्स के बाकी बहुत सारे टाइप्स है और वो आसान दिशायद होंगी लेकिन जो ज्य ज्यादा तर मसाल का सामना करना पड़ता है इंग्लिश बोलने वालों को या लिखने वालों को तो मुझे उमीद है वो है एडवर्स फ्रिक्वेंसी तो देखते हैं कि एडवर्स सबसे पहले किसे कहते हैं पर फ्रिक्वेंसी किसे कहते हैं और फिर वन बाइवन स्टेप ब माइनी में इजाफा करें तो इसे हम एडवर्ब कहते हैं माइनी में इजाफा करें पर आप देखें कि फ्रिक्वेंसी किसे कहते हैं फ्रिक्वेंसी कहते हैं कोई भी काम जो ओ रहा हो वो कितने परसंट हो रहा है वो कितना ओ रहा है ज्यादा हो रहा है पचाथ फिसद तो हम देखते हैं, यहां हम यह देखेंगे, कि हमारे पास कौन सा एड़ वर्ब Şimdi किस जगह पर किस वक्त कि लिए या वो काम जो 50% आप उस परसंट कने क्या लफ समाल करेंगे या वो काम जो 60% होता रहा है उसके लिए हम क्या वोर्ड इस्तमाल करेंगी यह वो फ्रिक्वेंसी में हम देखते हैं नमबर वान हमारे पास है आल्वेज आल्वेज का मतलब होत है 100% चुकि आल्वेज हम इस्तमाल करते हैं कि अगर कोई काम हम 100% कर रहे कई हम 100% रेगुलरी जा रहे एक दिन भी चुटी ने कर रहे तो कहते हैं आल्वेज जैसे अगर मैं कि स्टुएंस से पूछूं के यार आउफन दो यू अप्टो इस्कूल और दो इस्कूल और रहे तो वो कहे आई आल्वेज गो तो मैं हमेशा स्कूल जाता हूं आई मेशा मतब 100% जाता हूं दर गोट सेके बोन जूष्वली जूष्वली में 90% 90% जूष्वां बोस लोगों को चुपने गे के वो कहें यार ए उस्कूली राई प्लेटर्स ए उस्कूली एह उस्कूद ए स्पीक्शज आ अवर उस्कूली स्टैसे प्लावडली almost 90% then we have got normally and generally don't know normally or generally 80% I normally do this work I generally just do this work it means 90% I am going to do this work so in that case we can use it then we have got often and frequently often and frequently okay this word is called often also so we we should not mistake or we should not think that that is wrong actually often and often both are right and it is just the matter of accent accent difference is there you have my mind in our mind which is often or frequently 70% of the work is 70% continue sometimes 50% I sometimes work I sometimes work it means 50% I work 50% no sometimes sometimes not occasionally 30% seldom 10% and hardly ever or rare rarely we say I rarely go for picnics it means most of the times I get engaged with other works for picnics I don't have time but rarely I go rarely means I just go you can say 5% and the last but not the least one of the important adverbs that is never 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 means never means 0% it is completely reciprocal and opposite of always when we do anything all the time 100% so always and when we do not do anything not at all then we use it we use it we use it never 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 means we use it when we use it 0% you do not do it so 0% you do not do it so this is what our lesson is adverbs about it I hope that you will have adverbs very clear and if you have any questions let me know in the comment box see you in the next video till then Allah Hafiz is